हाई गाई आप सब का मेरे चैनल वल्लवर पमाइव संसेटी टेप को सबधे आप सब कैसे हो और कुछ कियोंगी हूंगे कि क्या आपकी परसन को आप स्ट्रोंग लगते हो Rearly में लगते हूँ या नहीं लगते हूँ वही हम reading पे तू देखेंगे इसके लिए मैंने आप तीन पाइल रुखे है जिसमें फर्ट पाइल है Justice Second पाइल है The Emperor और फॉर्ड पाइल है The Lovers इपनेख बंड करें और इऑप को स्याहिक्ट प्लीक करें तो आप को इसमें काफी सार। और आपके लिए में अलग से वीडियो भी बना सकते हूं इंडिविजिल वीडियो जे वह भी आपको इसमें मिल जाएगा तो चले स्टार्ट करते हैं गाइस कि आपके परसन कहीं हद तक मानते हैं कि आप एक स्ट्रॉंग परसन हो ओके तो क्या हो आपको स्ट्रॉंग मुल आप उनके सामने एक स्ट्रॉंग लगते हो या नहीं तो बिल्कुल लगते हो कहीं हद तक लगते हो अब कार के थ्रूंग देखते हैं गाइस पाई लूंच इस किसमें चोज़ते हैं दुगा इंडियोर्स बताईए कि क्या वो उनके परसन के सामने स्ट्रॉंग लगते हैं आपके करते हैं से यह आना चाहते हैं इंडियोर्स डिवाइन यह कर मिलूंगी गाइस नाइन अफ वांड्स seven of cod okay eight of pentacle nine of swords four five of swords King of Pentacles, Devil, Okay, Three of Wands, The Sun, Very Nice, What I want to take हमारे पास से, Will of Fortune, अब आपकी एनर्जी से भी पता से लिगा कि क्या आपकी परसन आपको स्ट्रॉंग आप अपनी परसन के स्टामने स्ट्रॉंग रगते हो या नहीं वो तो आपकी एनर्जी से ही पता चलिगा ओके दो टू परसना हीलिंग एन हैपिनेस मैजिस्यान हैं तो मेरे इस ग्रेट एलर अब देजिस तो के दो टू रूमांस बाटम ट्रेक हमारे पास से य इन यांग ओकी तो यहां जो साइन आये है वह है एरिस लिए सट्रॉंग लगते हैं या नहीं लगते हैं इसके लिए मैं आपके लिए कुछ कहना चाहती हम कि फर्स्ट कार हमारे पास आया है नाइन ओफॉन और कींग पेंटिकल इसका मतलब यह होता है कि आप बहुत चाद सूचते हो अपने वर्प को लेकर हो अपने चीज़ों को लेकर हो अपने आसपास की वातावरां को लेकर हो या फिर अपने लोगों को लेकर हो बहुत कुछ सोचते हो समझते हो फिर उसमें आगे बढ़ना पसंद करते हो आपको लगता है कि किसी भी चीज को चीज में पारे में सोचते जरूर है कि ये बहुत ही सोच समझ कर डिसेजन लेती है हाँ देर जरूर लगती है लेकिन वो सोचते हैं समझते हैं फिर आगे बढ़ती है और ये बात इसकी मुझे अच्छी लगती है ओके सेवन अपकप की अनरजी भी यही दिखाती है कि आप अपने प्रमानों को लेकर अपने सपनों को लेकर अपने दुनिया को लेकर अपनी फैमिली को लेकर अपनी चीजों को लेकर पूरी तरीके से कॉंसे से और उसको लेकर कुछ रिस्क भी लेना पड़े तो वो भी ले इस वज़र से भी वो आपको कहीं हद तक स्ट्रॉंग समझते हैं। हाँ कुछ बात ऐसी है आपके अंदर कि कभी-कभी आप जो चीज आपके लिए नहीं जरूरी हो या आपको लिए इतनी ज़्यादा जरूरी नहीं हो फिर भी आप कभी-कभी रोने लगते हो तो वो समझ नहीं पाते हैं कि ये क्यों रो रही है या क्यों रो रहा है। इसके पास सब कुछ है फिर भी वो कुछ एक चीज नहीं मिल रही इस वज़र से रो रहा है। इस वज़र से मैंने आपके ही आपको कहा कि वो कहीं हद तक वो आपको strong ज़रूर समझते हैं लेकिन 10% वो आपको थोड़ा कमजोर भी मानते हैं कि कभी-कभी कुछ बाते आपको एक कमजोर बना देती है कुछ बाते आपको strong नहीं रहने देती है इस तरह से उनकी एक समझ है आपको लेकर आपके परसंद को आपके बारे में ये भी लगता है कि आप बहुत अदा मेहनत हो आप जो भी करोगी उसमें आपको कामयाभी मिलेगी सफलता मिलेगी क्योंकि रियली में आप अपना काम पूरी सिद्दत से और मेहनत से करना जानती ह और कभी-कभी आपके अंदर थोड़ा एटिट्टूट जलगता है इस वज़र से भी आपको कुछ पाना भी चाहते हो तो वो आपके पास से नहीं आता है तो थोड़ा आपके अंदर इस वज़र से ही मैंने आगी कहा कि वो आपको strong जरूर मानते है लेकिन कुछ कम्याभी ह आपके अंदर जिसको आप खुद से ही खुद में कमजोर बना देते हो और आप थोड़े एटिटूट में जरा साए आपके अंदर आ जाता है कुछ आपको मिल जाता है तो आप गमंडी बन जाते हो एटिटूट में आ जाते हो इस वज़र से आपके पास जो भी आ रहा होत उसको आप समझ नहीं पाते हो और अपनी लाइफ में पूरी तरीके से लेना चाहिए वो ले नहीं पाते हो और कभी कभी आपको कुछ नहीं मिलता है आपके सपने कुछ नहीं पूरे होते है या बहुत मेहनत की होती है और आपको कुछ नहीं हो मिलता हो तो आप negative energy में आ जात कि हैं वो सारे पानी में चले जाएंगे इस तरह से आप कमजोर पर जाते हो और नेगेटिव सोचने लगते हो इस वज़र से मैंने आगी कहा कि आपके परसन को आप कहीं हद तक स्ट्रॉंग लगते हो लेकिन टैन परसन आप एक कमजोर हो उसमें भी आप दीरे-दीरे नेगेटिव हो जाते हो इस वज़र से आपको जो मिलना होता है वो नहीं मिल पाता है तो आपको हर पल पॉजिटिव रहना सीखना पड़ेगा और आपको कभी-कभी एक नेगेटिविटी भी घे लेती है उससे बाहा निकलने के लिए आप लोगों के उपर भी बहुँच जड़ ध्यान देते हो तो उसके उपर ध्यान नहीं देना है उनका मानना है आप लोगों के उपर ध्यान नहीं दोगे तो आपकी पॉजिटिविटी को कोई छीन नहीं सकता है और आपकी काबिलियत को आपकी मेहनत को कोई छीन नहीं सकता है और आप जो भी चाहोगी अपन आपको प्यार करना सीखना है अपनी कदर करना जाना है और आप जो भी कर रहे हो उसके लिए respectful रहे है और thankful रहे है जिसे आप जो भी करो वो बहतर तरीके से आगे ही आगे भी करते चले जाओ तो क्या आप अपने पसंद के लिए strong लगते हो या नहीं हाँ बिल्कुल लगते हो क्योंकि आप अपने life में जो कुछ भी चाहते हो वो पास सकते हो आप एक magician हो काफी हद तक वो आप उनको strong लगते हो कुछ चीज़े ऐसी है कि आप लोगों के उपर ध्यान देते हो और इस वज़र से कभी कभी negative हो जाते हो और अपनी मेहनत के उपर इतना ज़दा फोकस नहीं कर पाते हो या फिर आपका consciousness टूट जाता है इस वज़र से ही कभी कमजोर पढ़ जाते हो बाकी आपको कोई दुनिया का कोई भी इनसान तोड नहीं सकता है Wheel of Fortune का कार्भी यही कहता है कि आप चाहो वो अपनी किस्मत बना सकते हो इतने ज़दा powerful और strong हो वो यह भी मानते हैं कि आप अपनी energy को balance कर लोगे तो आपको आगे आने से कोई नहीं रोख सकता है और strong तो पूरी तरीके से बन ही जाओगे Justice का मतलब भी यही होता है कि आपके person पूरी तरीके से आपको strong मानते है सिर्फ आपको थोड़ी अपनी energy थोड़ी आप negative बना लेते हो उससे ही बहार निकलना है क्योंकि यह भी energy का ही card है Justice Libra तो आपको सिर्फ अपनी energy को पूरी तरीके से balance में रखना है, stable रखना है तो आप पूरी तरीके से powerful और strong बन जाओगे अभी भी strong हो लेकिन जितने होने चाहिए उतने नहीं हो आपके पसंद का मान ना है यह आपके rating अगर आपके rating अच्छे लगी हो तो मेरी चैनल को like करे, share करे, subscribe करे, comment करके जोब बताए, bye guys Hi guys, अब जिसके सिने भी पाइलटे चूज़के है, the emperor, तो क्या आप अपने पसंद को strong लगते हो, पेलकोल पूरी तरीके से लगते हो, कि आपकी जैसा इंसान उन्होंने कभी नहीं दिखाए, पूरी तरीके से strict हो, वफादार हो, loyal हो, individual हो, independent हो, काफी ज़्यादा तारिफ क के लिए, क्या आप अपने पसंद को strong लगते हो, यूनिवर्स डिवाइन पाइलटू, तो बताएए कि, क्या वो अपने पसंद को strong लगते हो, च्ट्पूर्ड़ूड़ूर।। उनिवर्स डिवाइन चाइलटू।। शरी वरेग्रण ऌइजाईग काइच, च्ट्पूरूरूड घट्पूरूडड। शरी जाइस ग्रडू्स। ग्रूरूडूड। तर बताए़, वर्द्पूरू। तर थ्री ओफ कॉप, पेज ओफ बॉंड्स, ओके, नाइन ओफ सॉड्स, दो हर्मिट, ग्रेट, पॉटम्ट डेक हमारे पास है, सेवन अफ कॉप, ओके, चली जहां से दीते हैं, यूनिवर्स डिवाइन, पाइल टू, क्या आप अपने पर्सन को स्ट्रॉंग लगते हो, दर थिंकिंग वुमा, वो तो आप रही, बहड़ चरकर सोचते हो, तभी तो सही फैसला लेते हो, इंजल अफ लॉव, कॉम्यूनिटी और डोर टू वैल्यू, वोटम्ट डेक हमारे पास है, सेकंड चक्रा, आरकंजे, एरियल, ओके, सोलर प्लेक्स, सॉरी, सेक्रल चक्रा, ओके, तो यहाँ जो साइना है, वो है, एरिस, लियो, सेजिटेरिस, कैंसर, स्पाइस, कॉपियो, और टॉर्स, वर्गो, कैप्रिकॉन है, और जेमिनाई, लिब्रा, एक्विरिस भी है, मतलब सारे साइने, ओके, तो, क्या आप अपने परसंद को स्ट्रॉंग लगते हो या नहीं, तो मैंने आगे ही कहे दिया, कि यह ओली में लगते हो, और आपके सारे ही कार्ड पोजिटिव आए है, वो आपको लेकर यही मानते है, कि आप चाहे वो नया-नया क्रियेटिव कर सकते हो, और कुछ ना-कुछ क्रियेटिव करना आपको आता है, नॉर्मल तरीके से भी आपके पास कम एक एक इक्विप्मेंट हो, या पिर सासाधन हो, या जो भी आपके पास हो चीजे, उससे आप बहुत कुछ नया बना सकते हो, उनका मना है, आपके पास एक अच्छी ट कभी पार्टी भी करते हो, कभी-कभी उनके साथ, एक अच्छा वक्त और माहौल भी क्रियेट करते हो उनके साथ, इस वज़र से भी उनको लगता है कि आप स्ट्रॉंग हो, उनका ये भी मानना है कि आपको कोई भी रुक नहीं सकता है, तोड नहीं सकता है, हरा नहीं सकता ह आप अपने आप में ही बहुत कुछ हो उनका माना है और वो ये भी मान दें कि आप बहुत जदा नोलिजिबल हो बनानी हो और बहुत ही एक स्ट्रॉंग परसन हो जिसके पास बर्चरकर बनान है और बनान का वो सही तरीके से इस्तिमाल करना उनको आता है आप अपने एक emotional energy को सही तरीके से इस्तमाल करते हो अपने family को भी खोश रखते होंगे उनकी जरियातों का भी ध्यान रखते होंगे अपने partner को भी खोश रखते हो मतलब सबी तरीके से आपको लोगों को खोश रखना आता है Adventure करना पसंद है लोगों के साथ royal loyal रहना पसंद है और आपके जो लोगों होगा वो बहुत ज़दा royal होगा एक पूरी तरीके से सांदार amazing stylist लोगों होगा आपका Sorry for background noise guys आपके पसंद को ये भी लगता है कि आप बहुत सारे लोगों को हसा भी सकते हो खुस भी रख सकते हो आपका sense of humor भी अच्छा होगा आप मस्ती मजग भी अच्छे कर लेते हैं इस तरह से उनका मानना है वो ये भी मानते है कि आप कभी भी रोते नहीं हो लेकिन परिसानियों का हल ढूनना जानते हो solution लाना जानते हो और अपनी चीजों को लेकर पूरी तरीके से conscious हो अपनी personality को develop करना जानते हो और लोगों के सामने अच्छी तरीके से रखना भी जानते हो और आप बहुत ज़दा mature हो आपके पसंद का मानना है आप बहुत ज़दा सोचते हो समझते हो फिर किसी भी एक चीज में या situation में आगे बढ़ते हो तो इस वज़र से भी उनको लगता है कि आप एक अच्छा decision लेने लेने वाले इंसान हो और risk की ticker भी हो आप बहुत ज़दी अच्छा risk लेते हो और उसमें भी आपको कामिया भी मिलती है और आप जो भी फैसला लोगे वो अपने आसपास के around के लोगों को लेकर चीजों को लेकर situation को देखकर कोई भी फैसला लोगे उनका मानना है वो ये भी मानते है कि आप लोगों में पहचाने जाने वाले एक अच्छे इंसान हो बहुत सारे लोग आपको जानते हैं पहचानते हैं इसका मतलब यही होता है कि आप अपना वहवार भी लोगों के सामने अच्छा रपते होंगे और आपके पास abundance बहुत ज़्यादा आती होगी सिप पैसों से ही नहीं आप सभी तरीके से एक abundance पसन हो आपकी अपनी पसनालिटी को लोगों के सामने और खुद के लिए रखना आप जानते हो और पूरी तरीके से positivity आपके अंदर से जलगती है इस वज़र से आपके पसन आपको सही माइने में एक strong पसन समझती है और मानती है सेवन अपक के energy भी यही कहती है कि आप सब कुछ संबाल सकते हो अपने सपने भी पूरे कर सकते हो और यह energy यह दिखाती है कि आप सब भी को प्यार कते हो खुद को भी प्यार कते हो खुद के favorite हो इस वज़र से आपको आगे आने से कोई नहीं रोख सकता है D. Emperor की position भी यही कहती है कि आप पूरी तरीके से strong और मजबूत हो अपने दिलों दिमाग से यह है आपके rating अगर आपके rating अच्छे लगी हो तो मेरी चैनल को like करे, share करे, subscribe करे, comment करके जूरू बताए Hi guys, अब जिस किसे ने भी पालते चूज़के है the lovers तो क्या आप अपने person को strong लगते हो इसके लिए मैं सिर्फ यही कहूंगी कि आपके जैसा प्यारा और sensitive और sensible इंसान उन्होंने कभी नहीं दिखा है जो लोगों के feeling को और अपने feeling को की कदर करता है, कार्ड के थूरू पता चलेगा कि आपके person आपको कितना strong समझते है या मानते है पाल में, sorry, five things, जिस किसे ने चूज़के है तो बताएए कि क्या उनके person को बहुत strong लगते हो universe divine, five three यह कमें लोगी guys, son of wands knight of wands, okay page of cup, the empress the emperor, great, nice, अब तो couple हो, जब आप दोनों ही strong हो, the sun आप दोनों को कोई नहीं तोर सकता है खुद भी नहीं, the magician, knight of pentacle, king of pentacle, bottom of the deck हमारे पास है six of wands, यह energy पहली बार आई है guys, यह बहुत अच्छी बात है आप दोनों एक दूसरे के लिए ज़रूरत हो, मतलब एक दूसरे के बगर अदूरे हो आप फ्रेंड भी हो सकते हो, couple भी हो सकते हो, partner भी हो सकते हो, कोनों कोपिया, या callings हो सकते हो, या family member भी हो सकते हो, angel of love, the sun का काड़ अगे, man holding a coin, bottom to deck हमारे पास है indecision, ओकी तो क्या आप अपने person को strong लगते हो, सिर्फ आपको लिए मैं यहाँ यही कहूंगी, कि आप दूनों एक दूसरे की strong, powerness हो, क्योंकि आप एक दूसरे को पूरा करते हो, ओके आपके, आप जब उसके साथ होते हो, तो आपका person की वज़े से आप strong बन जाते हो, और आपकी वज़े से आपके person strong बन जाते हैं, यहाँ यही energy आ रहे हैं, तो यही कहूंगी मैं, कि आप दूनों एक दूसरे की strong power हो, और आप दूनों एक दूसरे के साथ हो, तो आप strong हो, और आप दूनों एक दूसरे के साथ नहीं हो, तो आप कहीं हद तक strong हो, और कहीं हद तक strong नहीं हो, मतलब 50-50 है, आप अकेले हो, तो guys, मैं सिर्फ आपके लिए यहाँ यही कहूंगी, कि आपको आगे बढ़ने में आप रिस्क लेने से कभिगभी घब्रा जाते हो, अपने आपको संबाल नहीं पाते हो, पभी कभी InMature भी बन जाते हो, लेकिन आप दुननों जब साथ होते हो, friend हो तब भी साथ होते हो, तो एक दूसरे की Strong Power बने जाते हो, हिम्मत बन जाते हो, Strength बन जाते हो, आप partner हो तो भी आप एक दुसरे की really power हो guys आप twin frame हो सकते हो या फिर soulmate हो सकते हो इसी वजर से आप एक दुसरे के लिए extend हो और आप दुनों जब अलग हो तब एक दुसरे की कमी आप दुनों को महसुस होती होगी और फिर आप दुनों जटना strong होना चाहिए उतने strong नहीं भी होकते होंगे यही energy है आपके लिए और यहाँ the Empress और the Emperor की position भी यही दिखाती है कि आप एक दुसरे के साथ हो तो पूरी तरीके से strong हो और दुनिया में अपना लाम बना सकते हो पहचान बना सकते हो और आपकी अपनी personality को भी लोगों के सामने रखना आपको आता है पूरी तरीके से confidence हो और evidence हो और एक magician बन जाते हो लेकिन जब अलग-अलग होते हो एक दुसरे से तब आप थोड़े कमजोर पढ़ जाते हो और जितने strong दिखने एक power आपके अंदर दिखनी चाहिए वो नहीं दिखती है आपके लिए दो बार sun की energy आई है इसका मतलब यह भी होता है कि really में आप दोने एक दुसरे को प्यार करते होंगे या twin flame या soulmate होंगे तो आप दोनों एक दुसरे का एहसास हो और एहसास से आप दोनों पूरी तरिके से एक दुसरे को strength देते हो यही सचाई है आपके लिए आप दोनों साथ में नहीं भी हो तब भी एक दुसरे को एहसास देते हो इसकी वज़र से एक दुसरे की strength बन कर रहती हो और आगे बढ़ते हो और आगे बढ़ने से आपको कोई नहीं रोक सकता है इतने ज़्यादा powerful बन जाते हुआ इतने ज़्यादा strong बन जाते हो और आपके light में बहुत सारे abundance है आप एक दूसरे के लिए बहुत खास हो और sun के energy तो यहीं कहती है कि आप दूने एक दूसरे के साथ bright हो बहुत ज़्यादा खूस रहते हो चमकते सितारे बन जाते हो बहुत ज़्यादा famous बन जाते हो और आपके पास abundance आती ही चले जाएगी अब दूनों साथ में होंगे तो और अभी आप दूनों अलग हो friend हो या फिर किसी भी तरह कर एक relationship है तो सिफ आप दूनों एक दूसरे के साथ बात सेर्थ करते हो और इससे भी आपको strength मिलती है यही सच है आप दूनों के लिए तो guys यहां मैं सिफ आपको यही कहूंगी कि क्या आप अपने person को strong लगते हो बिल्कुल लगते हो आप भी उनको strong लगते हो और आपके partner को मतलब guys आपके लिए आपके partner really में strong दिखते होंगे आपके सामने और आपके partner के सामने आप भी really में strong दिखते होंगे कि आप साथ में साथ में होते हो तब powerful energy आपके दोनों में होती है लेकिन जब individual काम करते हो अलग रहकर काम करते हो तब आपकी strongness पावर इतनी ज़्यादा नहीं होती है जितनी साथ में हो तब होती है और आपने देखा ही होगा कि कभी कभी कोई husband wife साथ में partnership में काम करते है या साथ में किसी भी तरह का business करते है या साथ में job भी करते होंगे तो ये एक दूनों की strength है Soul meter team frame हो तो आप एक दूसरे की strength हो यही सच है आपके लिए Six of One का कार भी यही कहता है कि सफलता आप दूनों के लिए नामों की नहीं है impossible नहीं है सब कुछ आपके लिए है सब कुछ आपके लिए सक्या है possible है Indecision का कार भी यही है कि आप दूनों एक दूसरे के बगर अधूर हो और The Lovers का कार भी यही कहता है कि आप देख सकते हो यहां भी partnership तो आप दूनों एक दूसरे के साथ ही पूरे होते हो और आप दूनों साथ में नहीं भी हो फिर भी एहसास के थ्रूँ आप दूनों कोई एक दूसरे की strength मिलती है यह है आपके रिडिंग अगर आपके रिडिंग अच्छे लगए हो तो मेरी चैनल को लाइक करें साथ करें सब्सक्राइब करें कॉर्ण करके जोड़ बते हैं बाई काईस